रात का समय था करीब दो बज रहία थे जब इरफान की नीध खुली तो उसके बिस्तर पर नहीं थी तो अपनी पतनी को ढूलने लगा पतनी को ढूरते विरफान अपने भाई के रूम में पहुचा तो उसका भाई उसकी पतनी को गोडी बनाकर पीछे से अच्छे से उसका बाजा बजा रहाथ है उसके बाद क्या होगा दोस्तों पूरी कहानी जाने के लिए हमारे वीडियो में अंतितक जरूर बने रहे नमस्कार दोस्तों सागा थैंफ सभी का हमारे ASN कराइम अफियर चेनल में दोस्तों sono प्रेशन कराया और फिर चनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को ढेर सारा सेर भी कर दीजिए दोस्तों दोस्तों चलती जवानी और हुरस की एक आनिम बद्ध परदेश के भौपाल जिले से सामने आई है यहां के रहने वाले इरफान की सादी लगबख आठ साल पहले शाबाना नाम की एक लड़की से हुई थी जिसके पास तीन बच्चे भी थे दोस्तों अपने घर में इरफान सबसे बड़ा था तो पूरे घर की जिम्मदारी इरफान के उपर थी तो वो एक ठुकाई आपरेटर की खोज में लग जाती थी दोस्तों ऐसे कई दिनों तो चलता रहा और एक दिन इरफान के छोटे भाई को इस बात की जानकारी हो गई कि उसकी भावी जब अकेली रहती है तो अपनी प्यास उजाने के लिए तरपती रहती है और फिर इरफान के छोटे भाई ने अपने भावी से नजदिक्या वढ़ा ले और फिर उसकी अच्छे से ठुकाई करने लगा एक दिन की बात है दोस्तों इरफान सहर से घर आया हुआता रात के करीब दो बज़ रहते जब इरफान की नीद खुली तो उसने देखा कि उसके बिश्तर पर उसकी बीबी नहीं थी पूरे घर में उसने अपनी बीबी सवाना को ढोड़ा जब उसकी बीबी नहीं मिली तो फिर इरफान अपने छोटे भाई के कमरे में पहुंच गया और वहां पहुंचने के बाद उसने देखा कि उसका छोटा भाई उसकी पत्नी सवाना को घोड़ी बनाकर पीछे से उसका बाजाबा जा रहा था इतना देखने के बाद इरफान गुस्से से लाल हो गया और फिर उसने अपने छोटे भाई के साथ लला जगड़ा करना सुरू कर दिया और फिर किसी शहर में जाकर छुब गया जब सुबा हुई इस बात की जानकारी पूरे घरवालों को लगी तो किसी ने पुलिस को फोन के और मौके पर पहुंचे पुलिस ने लास को कबजे में लेकर पोस्ट मानम के लिए भेज दिया और फिर आगे की चानवीन करने लगी दोस्तो जब पुलिस ने इर्फान की पत्नी को हिरासत में लिया और पूश्टाश करने लगी तो इर्फान की पत्नी ने पुलिस वालों को सारी सच्चाई बता दिया और जब बाद में पता चला कि इरफान की पतनी का अपने देवर के साथ घपा घप वाला दिश्ता था जिसकी जानकारी इरफान को लग गई थी उसके बाद इरफान ने अपने भाई को जान से मार दिया फिर पुलिस ने इरफान को ढोड़ा और लगवग 15 दिन बाद पुलि नहीं है तो आप लोग भी साधान नहें 70 का अपने आपको सुरच्चित रखें अपनेपरिवार को सुरच्चित रखें और लगातार हमारे साथ बने रहें और हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लें आमें साथ देखते रहें लग और वीजिए आं-खूट